दोस्तों प्यार एक ऐसी चीज है जो किसी की भी जीवन को एकदम से बदल कर रख सकता है फिर चाहे वाग खुशी के मामले में हो या फिर कुछ होर तभी तो कहते हैं कि प्यार सिर्फ किस्मत वालों को ही नसीब होता है आज कल रिलेशन्शिप के बारे में तो आप देख ही रहे हैं कि क्या क्या चल रहा है आए दिन कुछ न कुछ घटनाएं या ख़वरें सामने आती रहती हैं जिसमें हम देखते हैं कि किसी प्रेमी ने अपनी प्रेमी का को मार दिया या छोड़ दिया या उसके साथ बतसलूकी की ऐसे ही दौर में अगर मैं आपसे कहूं कि इस दुनिया में कुछ ऐसे जीव या जानवर मौजूद है जो किवल एक ही पार्टनर के साथ अपनी जिंदेगी भर गुजार देते हैं यहां तक कि वह उनके मरने के बाद भी दूसर फाड़ कर रख सकते हैं लेकिन जहां बात लाइफ पार्टनर की हो वहां यह जानवर काफी लौयल होते हैं असल मायने में मौत ही इन्हें अपने पार्टनर से दूर कर पाती है अगर आप जंगल में किसी अकेले भेडियों को देखते हैं तो इसका मतलब साफ है कि या तो अपने पार्टनर का इंतजार कर रहा होगा या फिर गुजर चुके पार्टनर को याद कर रहा होगा भेडिये अपने पार्टनर की मौत के बाद नया पार्टनर नहीं धूनते हैं नमबर दो काले गिद्ध गिद्धों से तो इंसानों को हमेशा सही डर लगा है और तो और अब आपने यह वीडियो तो देख लिया जो कि जानलेवा भी हो सकता है लेकिन भले ही यह खतरनाक होते हैं मगर जब हम बात करेंगे इनकी लोयल्टी की तो यह अपने पार्टनर के साथ बहुत ही लोयल होते हैं दोस्तों अगर इने लगता है कि इनके पार्टनर की तरफ किसी की नजर है तो यह काफentar हो जाते हैं देखने मेरे बहुत खुबसूरत यह मचली यह काफी शांत होती हैं जो काफी लोगों का ध्यान अपने और आकरशित करती हैं यह मचली हमेशा अपने पार्टनर के साथ ही नजर आती है लेकिन जब इनके खाने वाले इलाके या फिर इनके पार्टनर के तरफ कोई और बढ़ता है तो यह काफ़े एग्रेसिव हो जाती हैं और हमला करने में एक मिनिट भी नहीं लगाती हैं देखने में छोटे उद बिलाओ इनसानों को भी प्यार में वफा का पार्ट पढ़ा जाते हैं अपने पार्टनर या सच्चे प्यार से मिलने के बाद इनका ज्यादातर समय साथ में ही बीचता है अपने रिलेशन को ठीक रखने के लिए यह काफी कुछ करते हैं छोटे से यह जानवर भी आपको हमेशा साथ ही देखने को मिलेंगे नमबर पांच हंस यह पक्षी बेहधी सुन्दर होते हैं जो कि जोडे में देखने पर बेहधी खुबसूरत लगते हैं हंसों को अपने पार्टनर के परती सबसे ज़ादा वफदार कहा जाता है नर्मादा हंसों की घोसला बनाने से लेकर अंडों को सेने और बच्चों और ख्याल रखने तक में मदद करते हैं यह इतने वफदार होते हैं कि इनकी वफदारी का उधारन भी दिया जाता है जो कि आप सभी ने भी शायद सुना होगा कुछ लोग तारीफ में कहते हैं न दोस्तों की देखो उनकी जोड़ी एकदम हंसों के जोड़ी की तरह लग रही है दोस्तों हमें हमेशा अपनी लाइफ पार्टनर के साथ एकदम वफदार रहना चाहिए कभी भी किसी को धोका नहीं देना चाहिए आज की इस वीडियो में हमने देखा कि यह बेजोवान जानवर भी हमें प्यार करना सिखा सकते हैं यह हमेशा एक ही पार्टनर के साथ में रहकर हमें प्यार का असली मतलब बता देते हैं तो फिर हम इंसान असल जिंदेगी में इसको नहीं अपना सकते इसके साथ आज की इस वीडियो में इतना ही यदि आपको हमारी वीडियो सी पसंद आती हैं तो वीडियो को लाइक कर चैनल को जरूर subscribe करें वह आप हमें कमेंट में अपनी राय दे सकते हैं मिलेंगे आपसे अपनी अगली वीडियो में तब तक के लिए जैहिंद जैहिंद जैहिंद